हाई गाईज विल्कम बैक टो मैं चानल टीए वी दो फूड व्लॉगर्स यहां आपको मिलेंगे फूड ट्रावल लेटेड व्लॉग्स तो जैसा कि गर्मी कहर मचार ही है डेली एंस यार में और खाना खाने का मन नहीं करता तो आज मैं बताऊंगे आपको वो रेसिपी जो हर खाने के साथ बनाइए और सिफ दो मिनिट में बन जाती है तो रोस बनाइए रोस फ्रेश फ्रेश खाएए हरे धनिय की चटनी और आप लेए तो पुदिने की चटनी यह बना सकते हैं पर आज हम हरे धनिय पर कॉंस्टेट करेंगे और इसके लिए में जादा कुछ नही और इसमें हम लालमेश नहीं डालेंगे क्योंकि गर्मियों में लालमेश जलन करती है तो हम इसमें डालेंगे दो हरिमेश क्योंकि हरिमेश चटपटी थी अगर चटपटी नहीं है तो आप लालमेश डाल सकते हैं बाकी चटपटी वाली हरिमेश आजकल इसली अविलिबल मिल लहमें डाल नहीं नहीं है दो बनाने ना तो जटपट बनाएंगे बिना मसालों के और फिर इसमें नूह जादा पानी वह बाद में डालेंगे और इसी के साथ अब इसको अच्छे से बंद करके चला लेना मिक्स कर लेना और मिक्षर कुछ इस तरीके का रेडी हुआ होगा द मैं कर लेती हुँ इसको ट्रांसपर अच्छे से अगर आप लोग को पतला लगता है तो आप कर लीजेगा तो बस देखो यार अच्छा लग रहे ना और पता है फ्रेश बनाओगे ना फ्रेश खाओगे तो टेस्ट भी ऐसा नहीं लगएगा कि रोज-्रोज खा रहे हो तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना शेयर कर देना चानल को सब्सक्राइब करना मत बूलना अब मैं मिलूंगे एक नई व्लोग के साथ तब तक के लिए स्टेटियों और निजॉय और फूड बाबाइ